Gurgaon से तीन बार कांग्रेस सांसद रहे rao inderjit Singh ji अब भारतीय जनता पार्टी की टिकट पर चुनाव मैदान में हैं। Siyaasat Ke Khiladi में आज वो हमारे मेहमान हैं। बहुत बहुत स्वागत है सबसे पहले तो Day and Night News Channel में। अ, rao साहब, ये आरोप लग रहे हैं कि इतने साल कांग्रेस की मलाई खाने के बाद अब यहाँ मौका देखा तो आप इधर शिफ्ट हो गए हैं।
मलाई खाने की अगर बात होती तो जब मैं कांग्रेस से बाहर निकला था तो ये मेरे, मेरी खाट खड़ी नहीं कर देते कांग्रेसी ही। सबसे ज़्यादा, आ, सरकारी एजेंसीज़ को इस्तेमाल करने वाली कांग्रेस है। ये सरकारी एजेंसी के मार्फत, आ, राजनीति में कायम रहना चाहती है। और अगर मैंने मलाई खाई होती तो मैं जेल के अंदर होता जब कांग्रेस छोड़ दी थी तो। और दूसरी बात, जब ये कांग्रेस में मैं गया था या छोड़ने का मैंने निर्णय लिया था, उस टाइम कांग्रेस शिखर पर थी। ये पांच प्रांतों के अंदर चुनाव नहीं हुए थे जिसके अंदर कांग्रेस का सुपड़ा साफ हो गया था। उस टाइम जब हमने निर्णय लिया था कांग्रेस शिखर पर थी और हमने कांग्रेस डूबती भी नहीं छोड़ी। कांग्रेस को डुबोने के लिए हमने पार्टी छोड़ने का निर्णय लिया था। तो ये आरोप जो हैं वो मेरे पे मैं नहीं लग-, समझता कि सिद्ध होते हैं।
पर वजह क्या बनी कि आप इतने साल कांग्रेस के साथ रहने के बाद अब इधर आ गए?
कई कारण हैं। दस साल की जो, अ, राजनीति कांग्रेस के अंदर चली है, अ, जब से देश में और प्रदेश के अंदर कांग्रेस पार्टी सत्तासीन हुई है, वो हमारे को नहीं भाई।
सिर्फ प्रदेश, अ, की वजह से आपने कांग्रेस छोड़ी?
नहीं, देश की भी, दोनों का नाम लिया मैंने, देश की और प्रदेश की जो राजनीति चली है सो हमारे को नहीं भाई। और मेरे जैसा नेता जो आम जन की आवाज़ उठाते हैं वो कांग्रेस को नहीं भाई। तो दोनों तरफ से आग लगी थी बराबर। तो इसलिए स्वाभाविक था कि मैंने कोई और घर तलाश करना था। सो मैं पहले इंसाफ मंच बनाया, लोगों से सलाह मशवरा किया और फिर उन्होंने कहा कि नेशनल अल्टरनेटिव सिर्फ भारतीय जनता पार्टी है, नेशनल पार्टी है, अगर उसके अंदर जाओ तो बेहतर होगा। तो लोगों की सलाह मशवरा के बाद मैं बीजेपी में गया। बीजेपी वालों ने मुझे स्वीकार कर लिया और आज उनका मैं कैंडिडेट हूँ।
भारतीय जनता पार्टी को आपने विकल्प माना, लेकिन क्या लग रहा है कि सिर्फ इस वजह से, क्योंकि एक सत्ता विरोधी लहर हो जाती है दस साल जब आप लगातार सरकार में रहते, एक तो केंद्र में भी रहे, प्रदेश में भी हैं, तो लग रहा था कि एक लहर जो मोदी लहर की बात कही जाती है, उस लहर को देखते हुए आप इधर आ गए?
नहीं, जिस वक्त मैंने, अ, कांग्रेस, अ, छोड़ने का ऐलान किया था उस टाइम मोदी जी का प्रधानमंत्री के तौर पे डिक्लेरेशन नहीं होया था, तो उससे पहले ही मेरा ये जद्दोजहद हमारी पार्टी के अंदर और बाहर चलती रही है। तो ये नहीं कहा जा सकता कि मोदी की वजह से मैं आ, अपना फ़ायदा देखते हुए, स्वार्थ देखते हुए मैं भारतीय जनता पार्टी में आया हूँ। लेकिन जो मेरी मंशाएँ हैं, जो लोगों के इरादे हैं, उनको अमली जामा पहनाने के लिए मैंने सोचा कि भी ये किसी का पार्टी का दामन तो थामना ही पड़ेगा। जब कांग्रेस पार्टी हमारे विचारधारा के अनुसार नहीं रही, लोगों की आम जन की आवाज़ के अनुसार कार्य नहीं कर रही, तो हमारे को दूसरी जगह, दूसरा पार्टी तलाश करनी थी और ये हम बीजेपी के अंदर तलाश करके गए और उसके बाद मोदी जी का भी ऐलान हो गया, तो फिर सोने पे सुहागा हो गया।
लगता है छवि को कुछ नुकसान पहुंचेगा। जो लोग अब तक आपको कांग्रेस के नाम से वोट दे रहे थे, अब वो बदलाव आएगा या नहीं उस तरफ से भी, वोटर्स की तरफ से?
नहीं, वो थोड़ा सा फ़र्क ये है कि जो कांग्रेस जन थे, जो मेरे साथ छत्तीस साल जिन्होंने संघर्ष किया, कांग्रेस को सत्तासीन करने के अंदर अपना योगदान दिया, मेरे से बुज़ुर्ग भी और थे जो कांग्रेस को 40-40 साल से साथ दिए थे, वो सारे के सारे निराश हो सके हो गए थे। और जब मैंने अपना आ, पासा पलटा तो सारे के सारे मेरे साथ आ गए। अब तो नई कांग्रेस वहाँ रह गई है, हुड्डा and कंपनी, हुड्डा साहब and company and private limited company बनी हुई है। तो जो नई कांग्रेस है जिन्होंने दस साल के अंदर जोड़ी है, वो तो रह गई है कांग्रेस के अंदर। और जो पुरानी कांग्रेस थी, जो सन अठहत्तर के बाद जो संघर्ष करती हुई आई थी और कांग्रेस की विचारधारा के ऊपर कायम थी, वो सारी की सारी कम से कम दक्षिणी हरियाणा में मैं समझता हूँ कि मेरे साथ आ गई है।
दक्षिणी हरियाणा में विकास नहीं हुआ, ये आप आरोप आप बार बार लगाते रहे, लेकिन आप पर भी आरोप लगते हैं कि आप अपने चुनाव क्षेत्र में कम नज़र आते हैं, यहाँ की आवाज़ कम उठाई गई है संसद में।
नहीं, संसद के अंदर तो देखो, संसद का तो मसला इस बार ऐसा रहा कि कोई चला ही नहीं, संसद इस टाइम तो बेकार रहा। आ, कुछ बात करना चाहते भी थे तो वहाँ पर होती, सुबह जाओ ग्यारह बजे, वहाँ पर फिर वो एडजर्न हो जाता था, क्वेश्चन our भी नहीं होता था। फिर बारह बजे मिलता था, बारह बजे के बाद फिर दो बजे तक एडजर्न हो जाता था, दो बजे दाओ सारे दिन के लिए एडजर्न हो जाता था। तो ये रोज़ाना की प्रतिक्रिया अस्सी फीसदी समय के ऊपर रहती थी। तो वो इस ऐसी ऐसे माहौल के अंदर कोई क्या तो बातचीत करे, क्या सवाल करे। सवाल करने से उसका जवाब नहीं मिलता, जब सवाल करो उसका जवाब भी सदन में आना चाहिए ना, तो जवाब तो कभी आते ही नहीं थे।
पर आपने ये भी पीछे माफ़ी भी मांगी कि मैं लोगों से कि मैं आप लोगों के बीच कम रहा हूँ, अब ज़्यादा आया करूँगा, ये आपने खुद माना।
ये ये धन्यवाद करने के लिए मैं, मैंने ये कहा है कि मैं धन्यवाद करने के लिए आऊँगा। वैसे मेरा समस्या क्या रही है कि जो भी विधानसभा के सदस्य हैं मेरे क्षेत्र के, उन्होंने मेरी मुखालफत करी थी जब मैं कांग्रेस के अंदर था। मेरी पार्टी, भूतपूर्व पार्टी की बात मैं कर रहा हूँ।
और वो तो छोटे हलके के एमएलए हुआ करते हैं। मेरे पास ना केवल मेरा हलका था, मेरे पास सारा दक्षिणी हरियाणा था। तो जो उम्मीद लोग एमएलए से करते थे वो मेरे से भी करने लग गए, क्योंकि जो हमारे कांग्रेस पार्टी के एमएलए थे वो जनता के अनुसार कार्य नहीं कर रहे थे। तो जो एमएलए की भूमिका थी वो भी एमपी होते हुए भी मेरे को अदा करनी पड़ी। और ये आ, मैं नहीं समझता कि ऐसा कोई ख़ास देश के अंदर एमपी होगा जो अपने क्षेत्र को एमएलए की तरह से आने जाने के तौर के ऊपर सींचता होगा। तो ये संभव ही नहीं है। एमपी का हल्का बहुत बड़ा है, एमएलए का दायरा बहुत छोटा है। तो ये रोज़ शादी ब्याह के अंदर जाना आना, इस तरह की बात जो है एमएलए तो कर सकता है कुछ हद तक, लेकिन एमपी के बस की है ही नहीं, क्योंकि इतना बड़ा क्षेत्र है। और जहाँ तक जीतने की बात है और मैं जनता से अलग हो गया, तो जनता से अगर मैं हो गया तो हम प्रजातंत्र में रहते हैं। अगर जनता से मैं अलग हो गया था, जनता मेरे से निराश हो गई थी, तो मैं क्यों इलेक्शन जीतता? मैं आठ इलेक्शन जीत चुका हूँ, तो जनता मेरे को सपोर्ट कर रही है जब भी तो जीत रहा हूँ। कोई बक्सा तो अपने आप जाके तो भरता नहीं है डब्बे में, वोट अपने आप तो डालता नहीं, जनता ही डालती है ना। तो जनता मेरे से या मेरे व्यवहार से या मेरी कार्यशैली से संतुष्ट है और जब भी मेरे को बार बार चुना जा रहा है, तो मैं ये समझता हूँ कि ये सारा मेरे मुखालिफों का दुष्प्रचार है और इसके ऊपर कोई मैं खास ध्यान नहीं देता।
rao साहब, कहीं ये वो दक्षिण हरियाणा की चौधर की लड़ाई तो नहीं है?
नहीं नहीं, चौधर की लड़ाई तो दक्षिणी हरियाणा की तो चौधर की लड़ाई तो रहती है राजनीति के अंदर, उसमें क्या शक की बात है। आ, हर एक आदमी जो अगर राजनीति के अंदर जाता है तो अपने क्षेत्र के लिए कुछ ना कुछ तो करता ही है। और जो जो जितनी ज़्यादा बड़ी पदवी होगी उतना ज़्यादा काम कर सकोगे आप। तो उस तौर के ऊपर सब एस्पिरेशन करते हैं। Ambition is a valid valid aspiration is a valid sort of thought in any in राजनीति।
सबसे बड़ा पद मुख्यमंत्री का होता है।
ऐसी नहीं है कि राजनीति के अंदर आप यूँ कहो कि जी हम तो संन्यास लेने के लिए राजनीति आए हैं, हम राजनीति करने के लिए राजनीति में आए, लोगों की भावनाओं को हम अपने अमली जामा पहनाने के लिए आए हैं। तो कुछ ना कुछ तो एम्बिशन होएगी, जब तो आप करा सकेंगे, आप घर बैठ के थोड़ी कर सकते हैं इसको।
गुड़गांव में इस दफ़ा जाकिर हुसैन है Indian नेशनल लोकदल की तरफ से, योगेंद्र यादव हैं आम आदमी पार्टी की तरफ से, राव धर्मपाल हैं कांग्रेस है, बसपा भी है चुनाव मैदान में। मुकाबला किसके साथ है आपका?
देखो अभी तो मेरे को मुकाबला किसी से भी नहीं लग रहा। देखो सच्ची कह रहा हूँ, मेरे को अभी तक जितने भी चुनाव हुए हैं, जितना अभूतपूर्व समर्थन इस इलेक्शन में मेरे को मिला है, मैं दस इलेक्शन लड़ चुका हूँ, मेरे को इतना कभी नहीं नज़र आया। तो अभी तो लग नहीं रहा कि कोई किसी से मुकाबला है। बाकी जाकिर हुसैन साहब पिछली बार नंबर दो के ऊपर आए थे, हाँ पिछली बार भी शायद नंबर दो के ऊपर वही आएंगे, आ, लेकिन बक्सा खुलेगा जब मालूम चलेगा।
ये भी कहा जा रहा है कि जाकिर हुसैन साहब से ही मेरी बात हुई है, उन्होंने ये कहा कि विकास नहीं हुआ है, रेलवे लाइन की आपने बात कही मेवात में, वो गलत है। दूसरा उन्होंने कहा पानी की बड़ी समस्या है गुड़गांव में, एक आयुध केंद्र की बात है, यहाँ से शिफ्ट होना चाहिए, हज़ारों लोग वहाँ आसपास रह रहे हैं, उन पर खतरा है, काम नहीं किया आपने इस, इन पर।
देखिए, जाकिर हुसैन साहब तो कुछ भी आरोप लगा सकते हैं क्योंकि अभी तक तो वो खुद तो सत्तासीन हुए नहीं, लेकिन मेरा ये मानना है कि जितना काम मैंने बतौर एमपी किया, मेरे कार्यकाल के दौरान तो छोड़ो, जब से हरियाणा Punjab से अलग हुआ है, इतना किसी ने भी अगर किया हो, इतना काम जितना मैंने अपने एमपी के दौरान किया है, तो मैं लोगों से वोट ही नहीं मांगूंगा अगर कोई मेरे से अव्वल काम करके दिखा दिया हो तो। और ये जो रेलवे लाइन है जिसका जाकिर हुसैन काम कर रहे हैं, इनके पिताजी भी रह चुके और भी मेवात के नेता रह चुके हैं। चार दशक से मेवात के अंदर इस बात की चर्चा थी कि हमारे को रेल दिखा दो, रेलगाड़ी दिखा दो, रेल की पटड़ी दिखा दो। वहाँ के लोगों ने देखी नहीं थी। और मैंने पिछले चुनाव के अंदर ये कहा था कि मैं तुम्हारे को रेल लाइन ला करके दूंगा। और ये पिछले दिनों के अंदर जो रेलवे बजट पेश हुआ है, सोशली डिज़ायरेबल प्रोजेक्ट्स के अंदर एक प्रोजेक्ट था जो कि भारत सरकार ने मेवात के लिए तजवीज़ किया है, जिसमें से गुड़गांव से मेवात को जोड़ा गया है वाया नूह और पलवल से वाया अलवर मेवात को भी जोड़ा गया है। तो दो तरफ से पैसेंजर रेल लाइन मेवात के अंदर करी गई है। तो अगर जाकिर साहब ऐसे कहते हैं, मैंने तो सुना नहीं, अगर कैसा कहते हैं तो फिर शायद उनको कुछ ज्ञान नहीं है, क्योंकि वो कभी पार्लियामेंट में रहे नहीं और कभी पार्टी इसमें थे कभी पार्टी उसमें थे, तो वो पार्टी बदलने के अंदर ही ज़्यादा मशरूफ़ रहे होंगे। लोगों के विषय के अंदर तो वो क्या जानकारी रखते हैं डेवलपमेंट के बारे में, क्या जानकारी रखते हो, मैं नहीं समझता। पहले कांग्रेस में थे, फिर वो चले गए छोड़ करके, पिछली पिछली बार बीएसपी से लड़े थे, इस बार लोकदल से लड़ रहे हैं, अगली बार राम जाने किसकी।
योगेंद्र यादव भी इस पर आपके सामने, आम आदमी पार्टी ने दिल्ली में अच्छा एक करिश्मा करके दिखाया।
काठ की हांडी मानता हूँ मैं, ये जो उफान आया था दिल्ली के अंदर, वो काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती है। मेरे को नहीं लगता कि जो दिल्ली में उनका परफॉर्मेंस रहा या उसके बाद जो उनकी कार्यशैली रही, वो लोगों को भाई है। और जितने दिन गुजरते जा रहे हैं, मैं समझता हूँ उनका दिन प्रतिदिन असर कम होता जा रहा है।
हजका के साथ गठबंधन है बीजेपी का, पिछली बार कोई सीट नहीं आई, इस बार क्या लग रहा है कितनी सीटें निकाल पाएंगे?
हम तो दस की दस उम्मीद कर रहे हैं हरियाणा के अंदर, तो मैं कह सकता हूँ, बाकी तो मुझे पता नहीं, लेकिन उम्मीद पे दुनिया कायम है। और जिस तरह का अभूतपूर्व मैंने बोला आपको समर्थन मिल रहा है, मुझे तो यकीन है कि हम दस की दस सीटों के ऊपर दावा पेश कर सकते हैं।
rao साहब, आप बीजेपी में आए हैं तो बीजेपी का जो पहले से कार्यकर्ता है वो भी नाराज़ बताया जा रहा है आपके आने, क्योंकि कईयों के टिकट कट भी गए हैं। लगता है कि वो वहाँ से नुकसान पहुँच सकता है आपको?
कईयों की तो नहीं कटी होगी, एक आध की कटी होगी, अगर मेरे को नहीं मिलती किसी और को मिली होगी।
जो क्योंकि कई लोग होते हैं लाइन में,
टिकट तो एक ही होती है ना। अब वो अगर मेरे से नाराज़ नहीं होते, बहुत होते हैं, तो फिर भी अगर मेरे को नहीं टिकट मिली होती तो किसी और एक ही व्यक्ति को मिली होती, तो अन्य लोग जो दावेदार थे वो फिर भी निराश होते।
दावेदार तो बहुत होते हैं,
तो दावेदारों की
अब निराशा ज़्यादा नहीं हो गई क्योंकि आप बाहर से आए थे।
नहीं नहीं, बाहर से तो को, कोई दो दिन पहले जोड़ा था, कोई दो दिन पीछे जुड़ा है।
तो जो लोग आज के दिन टिकट के लाइन के अंदर या श्रृंखला में थे उनको तो थोड़ा बहुत महसूस हुआ होगा, लेकिन आम जन भारतीय जनता पार्टी का वर्कर जो है, जो टिकटदार नहीं था, टिकटार्थी नहीं था, उसको तो बड़ा बड़ी खुशी हुई है कि भाई inderjit सिंह एक मास बेस्ड लीडर है और जो बीजेपी के अंदर जो मास बेस की थोड़ी सी कमी थी कम से कम रूरल एरियाज़ के अंदर, सो इनके आने से पूरी हो जाती है और एक, और एक बीजेपी हरियाणा के अंदर वायबल ऑल्टरनेटिव बन सकता है। तो मैं समझता हूँ, हाँ जी,
भीतरघात हो सकता है फिर? भीतरघात हो सकता है इस वजह से?
ये तो अब खैर इसकी चर्चा मैं नहीं करना चाहता, लेकिन मैं पैंतीस पैंतीस साल का अनुभवी राजनेता हूँ, सब परिस्थिति देखी है, सबको पार करना सीखा है। मैं नहीं समझता कि ऐसा कोई ख़ास नुकसान मेरे को है।
किन मुद्दों के साथ अब आप जनता के बीच जा रहे हैं वोट मांगने?
अब तो सबसे पहले तो राष्ट्र के लेवल के ऊपर जा रहे हैं कि भाई एक स्टेबल सरकार होनी चाहिए, खिचड़ी सरकार नहीं बननी चाहिए। जो कांग्रेस की तरफ से नीति है वो तो यही है कि किसी सूरत के अंदर खिचड़ी सरकार बन जाए बन जाए और साल डेढ़ साल के बाद दोबारा से इलेक्शन हो जाए और राहुल गांधी को दोबारा से प्रधानमंत्री के तौर पे पेश कर दिया जाए।
आप पूरे हरियाणा में प्रचार कर रहे हैं, किन मुद्दों के साथ आप जनता के बीच जा रहे हैं? ठीक है, गुड़गांव में तो आप सांसद हैं ही।
मुख्य रूप से तो मैं इन तीन हलकों के अंदर जरा जहाँ जो मेरा कार्य क्षेत्र रहा है, भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा सीट, रोहतक लोकसभा सीट और गुड़गांव जहाँ से मैं खुद लड़ रहा हूँ, इनमें मेरा आना जाना ज़्यादा रहेगा। और ये दक्षिणी हरियाणा के क्षेत्र गिने जाते हैं, जो सात आठ डिस्ट्रिक्ट हैं ये। और इन डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर पिछले दिनों के अंदर हमने ये महसूस किया है कि ये सरकार ख़ास ध्यान नहीं दिए हैं। और उस तौर के ऊपर हम ये भी महसूस करते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा चरमरा गया है, जैसा था वैसा भी नहीं रहा। जहाँ से पैसा धन हरियाणा के कोष में जाता है, इंफ्रास्ट्रक्चर पे वापस आता नहीं खर्च होने के लिए। तो ये समस्याएं तो दक्षिणी हरियाणा की हमको जो जूझ रही हैं उस पर हम चर्चा कर ही रहे हैं। फिर नौकरियों के बारे में हमने चर्चाएं करी हैं कि पारदर्शिता नहीं है, लोगों को महसूस है कि एक ही क्षेत्र के लोगों को नौकरियां मिल रही हैं। जो लैंड डील्स हुई हैं, जो सरकार ने आ, तीन मास्टर प्लान जारी किए हैं तीन साल के अंदर, एक मास्टर प्लान अमूमन पंद्रह साल के लिए लागू होता है, इन्होंने तो पैंतालीस साल की अपनी गिरदावरी चढ़ा रखी है कि पंद्रह एक, एक मास्टर प्लान, फिर दूसरा मास्टर प्लान, फिर तीसरा मास्टर प्लान।
आपने विरोध क्यों नहीं किया उस वक्त?
क्या कौन कहता है नहीं किया? ये जो ये जो माहौल जो आज एंटी इनकम्बेंसी का जिक्र हो रहा है, इसमें मेरा भी योगदान है जो कांग्रेस के प्रति बनी है।
सुनवाई नहीं हुई।
हमारे लोगों की ज़मीनों को काटो बेचो करके ये बिल्डर्स को जो प्रोत्साहित किया गया है, इसके खिलाफ तो आवाज़ मैं नहीं उठाई है, कांग्रेस के अंदर रहते हुए उठाई है। और जो विरोधी दल थे वो खामोश थे या क्या कुछ इंतज़ार कर रहे थे कि भाई सरकार से जब बहती गंगा है हम भी हाथ धो लें, इस तरह का माहौल था। तो मैंने तो कांग्रेस में होते हुए उनका नाम लिया है कि जो भी चाहे कितना ही बड़ा हो उसका इंक्वायरी होनी चाहिए और दोषी ठहराया जाए तो सज़ा देनी चाहिए। मैं ही उठाने वाला था और तो कोई था ही नहीं।
आपको लगता है कि अगर इस बार आप बीजेपी की टिकट पर चुनाव जीतते हैं तो आ, क्या करने वाले हैं, क्या योजनाएं हैं आपकी जो आप वहां रहते हुए नहीं कर पाए?
एक तो जो मैंने जो आ, आ, सिर्फ आ, सरकार की तरफ से, केंद्रीय सरकार की तरफ से कुछ आ, कुछ स्कीम्स कुछ लागू करवाई हैं। स्कीम्स तो क्या कुछ ज़रूरतें पूरी करवाने की कोशिश करी है, उनको मुकम्मल करवाया जाए, जिसके अंदर एक तो डिफेंस यूनिवर्सिटी है हमारी, डिफेंस आ चुकी है, प्रधानमंत्री उसके ऊपर पत्थर रख चुके हैं, लेकिन काम शुरू नहीं हुआ।
आ चुकी है। ठीक।
इसके ये 2006 से बात चल रही है, 2008 को फैसला।
पर वो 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 भी आप ही की जिम्मेदारी थी बतौर सांसद।
हाँ, बतौर सांसद के मैं डिफेंस मिनिस्टर था स्टेट का, state state minister for defence. तो उस टाइम मेरे टाइम के ऊपर हुआ तो उसके ऊपर पत्थर तो रख दिया गया पर उसके ऊपर कोई अमल नहीं हो रहा। और हमारी सिक्योरिटी इन्वायरमेंट आप जानते हो, पाकिस्तान है, चाइना है, बांग्लादेश है, तीनों तरफ से हम घिरे हुए हैं ऐसे मुल्कों से जिनसे हमारे संबंध ऐसे ख़ास मीठे नहीं हैं। तो इसमें डिफेंस यूनिवर्सिटी की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है और इतने साल बीत जाने के बाद भी एक यूनिवर्सिटी नहीं बन पाई है, तो ये मेरे लिए चिंता का विषय है, देश के लिए भी चिंता का विषय है। तो इसके ऊपर प्राथमिकता मेरी तरफ से रहेगी जब अगर सरकार के अंदर सरकार हमारी अगर बन गई तो। दूसरा डेडिकेटेड रेल फ्रेट कॉरिडोर है जो कि हमारा दादरी जो यूपी में है वहाँ से बम्बई जाता है, तो इस पर चालीस हज़ार करोड़ बयालीस हज़ार रुपये करोड़ खर्च खर्च होना है। जापान से तीस हज़ार करोड़ रुपया मिल रहा है, आ, लेकिन फिर भी अभी दस हज़ार बारह हज़ार करोड़ की और आवश्यकता है। तो इसकी स्पीड जितनी होनी चाहिए सो नहीं है। तो डेडिकेटेड रेल फ्रेट कॉरिडोर हो जाएगा तो इसके दोनों इर्द गिर्द इंडस्ट्रियल कॉरिडोर हो जाएगा। उसके अंदर इस क्षेत्र की यहाँ से लेकर के हरियाणा से लेकर के और महाराष्ट्र तक के लोगों की माली हालत सुधरेगी, तो इस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। और जो पानी का स्तर हमारे गिर रहा है हरियाणा के अंदर और ख़ासतौर पर दक्षिणी हरियाणा के अंदर, इसके बारे में कुछ ना कुछ हमको करना पड़ेगा, क्योंकि विदाउट वाटर नो लाइफ। तो इस वक्त ये हो गया हाल कि 99 percent of the subsoil water जो है वो एक्सप्लॉइट हो चुका है। और जो रिचार्जिंग की जो फैसिलिटीज़ होती हैं, आम आदमी खेत वाला किसान वो भी यूँ कहता है कि भाई एक भी बूंद पानी हमारे खेत के डोले के बाहर नहीं जानी चाहिए, दूसरे के खेत में नहीं जानी चाहिए, वो सारी की सारी जज्ब हो जानी चाहिए, ज़मीन में जानी चाहिए, आगे काम आएगा, एक्विफर रिचार्ज हो जाएगा। हमारी हरियाणा सरकार की क्या बुद्धि है कि उन्होंने जितने भी पुराने वाटर चैनल्स थे जिनके माध्यम से पानी हमारी हमारी नहरों में, लेक्स के अंदर जाया करता था, जैसे सुल्तानपुर लेक है, डमडमा लेक है, बड़खल लेक है, ये सारों के ऊपर इन्होंने बिल्डर्स को लाइसेंस दे दिए, इनके ऊपर सड़कें बना दी, इनके ऊपर बिल्डिंग बना दी, रास्ते रोक दिए, और ये लेक्स और ये सब सॉइल को रिचार्ज करने वाली जो एक्विफर्स को रिचार्ज करने वाली जो बॉडीज़ थी सारी सूख गई।
पर यही सवाल उठता है ना rao साहब कि आपने क्यों नहीं रोका?
ये, ये बिल्डिंग माफिया के खिलाफ तो मैंने उठाया ना, हरियाणा की जो काटो बेचो पॉलिसी है बिल्डर्स वालों की, उसके खिलाफ तो मैंने आवाज़ करी ना, नहीं तो अब तक, अब तक, अब तक तो ये काट बेच करके बड़ी पता नहीं सारे हरियाणा काट दिया होता। मैंने रोका, हाई कोर्ट ने रोका, हमारी बात को फिर हाई कोर्ट ने मोहर लगाई है, और किसी ने लगाया हो तो बताओ। और मैं तो एमपी था, ये काम मेरा नहीं था, ये काम हमारी पार्टी का था, चाहे देश की हो चाहे हमारे प्रदेश की हो, पार्टी तो सारी उनके मातहत थी चीफ मिनिस्टर के।
लगता है लेकिन, अ, जब आप, अ, यहाँ से अगर आते हो, अगर सरकार आती है बीजेपी की, तो आप इस रास्ते पर चल पाओगे जो आप वादा कर रहे हो? क्योंकि एक फंड्स की, एक राजस्व तो सभी सारी सरकारें इस पर काम करना चाहती है कि कहीं ना कहीं से ज़्यादा से ज़्यादा राजस्व आए।
दुनिया उम्मीद पे कायम है। हम आज के दिन भारतीय जनता पार्टी के सरकार बनने के प्रति उम्मीद लगाए बैठे हैं, हमारे साथीगण सपोर्टर्स भी उम्मीद यही लगाए बैठे हुए हैं। और राजस्व किसी की छाती के ऊपर चढ़ करके आप पैसा बटोरें, ये प्रजातंत्र के अंदर उचित नहीं है। अगर हो तो इस कायदे से होना चाहिए कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो। यहाँ पर तुमने गुड़गांव को तो तबाह कर दिया, उसके पानी ले, ले लिया, उसकी ज़मीन ले ली, उनके बच्चों को नौकरी नहीं दी, और फिर यूँ कहते हो कि हम राजस्व ले रहे हैं। उल्टे में बदले में तुमने क्या दिया है? ठोकर। इस हरियाणा सरकार ने हमारे इस क्षेत्र से पैसा लिया है और वापसी के वाप, और बदले के अंदर कुछ नहीं दिया। इंफ्रास्ट्रक्चर चरमरा गया, कानून व्यवस्था चरमरा गई, पानी की व्यवस्था नहीं है, लॉ and ऑर्डर नहीं है, कानून नहीं है। तो ये सारी चीज़ें आज के दिन इलेक्शन के मुद्दे बने हुए हैं।
यहाँ छवि किसकी ज़्यादा खराब हुई, आपकी बतौर, क्योंकि सांसद आप थे यहाँ से?
नहीं, हरियाणा सरकार की हुई है। जिस, जिसका जहाँ कार्य क्षेत्र होता है वहीं तो उस, उसको अकाउंटेबल गिना जाएगा। अगर कार्य क्षेत्र नहीं है किसी का तो उसको अकाउंटेबल कैसे गिना जाएगा? तो मैंने आपको बताया ना कि मैं लोकसभा का सांसद होते हुए भी मैंने ऑपोजिशन की भी भूमिका अदा करी, एमएलए की भी भूमिका अदा करी इन पिछले पाँच साल के दौरान। तो मैं समझता हूँ कि जो एंटी इनकम्बेंसी होनी चाहिए वो मेरे प्रति नहीं है, बल्कि जिन लोगों ने ये काम किए हैं जिसकी वजह से मेरे को अपनी आवाज़ उठानी पड़ी है, उनके खिलाफ एंटी।
पर वो तो कहते हैं कि हरियाणा में हमने बहुत विकास करा जो पिछले 40 सालों में नहीं हुआ।
हथ कंगन को आरसी क्या, आप देख लेना।
इनेलो कितना बड़ा, अ, विपक्ष मानते हैं, कितनी बड़ी चुनौती है?
देखो, इनेलो का तो आ, आज के दिन मैं नहीं समझता कि इतना खास प्रभाव आ, हमारे इस कार्य क्षेत्र में है, मेरे, मेरे लोकसभा क्षेत्र में है।
हरियाणा की बात कर रही हूँ क्योंकि आप 10 सीटें कह रहे हैं निकाल लेंगे।
निकाल लेंगे। अभी तक जो हिस्ट्री है इनेलो को बाय देमसेल्व्स जब से हरियाणा आज़ाद हुआ है, जब से इनेलो पार्टी बनी है, खुद ब खुद उनको जब इलेक्शन के अंदर अकेले जाना पड़ा हुआ है, एक भी सीट उनके पल्ले नहीं पड़ी है। तो ऐसा तो संभव फिर भी हो सकता है, इतिहास जैसे कहते हैं repeats itself. So this time भी मेरे को नहीं लगता कि इनेलो को कोई सीट मिलेगी।
महागठबंधन हो सकता है, नतीजों का, नतीजों का क्या इंतजार किया जा रहा है कि नतीजे आए उसके बाद मिलके सरकार में आ जाएंगे? जैसे चर्चा में हुआ था, चर्चा हुई थी कि महागठबंधन हो सकता है,
वो कहानी खत्म हो गई। वो मोदी जी ने
ऐसा तो नहीं नतीजों के बाद कुछ और समीकरण नजर आएंगे?
देखो, पॉसिबल पॉलिटिक्स में तो कुछ भी पॉसिबल होता है। इट्स जैसे कहते हैं it's art of the possible politics, but इस, इस वक्त जो है उस पर पूर्ण विराम लग गया है। मोदी जी सोनीपत गए थे uh, और उन्होंने वहाँ अपने वक्तृत्व में कह दिया कि हमारा जो समझौता है वो एचजेसी के साथ है और लोक दल के साथ कोई आज के दिन कहानी नहीं है। तो उसके ऊपर पूर्ण विराम लग गया है। तो अब इलेक्शन के बाद क्या होता है क्या नहीं होता है वो तो जो रिज़ल्ट हैं उसके उपरांत ही चर्चा की जाए तो बेहतर है।
आखिरी सवाल, गुड़गांव की जनता, अब आप भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार हैं, तो आपको गुड़गांव की जनता वोट क्यों देगी?
क्योंकि मैंने उनके मुद्दे उठाए हैं, क्योंकि मैंने उनके लिए प्रयास किया है, क्योंकि मैं ये चाहता हूँ कि गुड़गांव डेवलपमेंट अथॉरिटी बने जो कि सरकार ने देने से इनकार किया है। मैं यूँ चाहता हूँ कि बिल्डर्स अकाउंटेबल हों। मैं यूँ चाहता हूँ कि जो बिल्डर्स लाइसेंस लिए हैं और बिना रूल्स या बिना लाइसेंस की रेगुलेशंस के को पूरा करे हुए उन्होंने फ्लैट्स या मकान लोगों को दे दिए हैं, वो सारी चीज़ों के ऊपर अगर उन्होंने काम नहीं किया है तो उनसे पूछताछ करी जाए। तो मैं समझता हूँ कि जनता की आवाज़ जो मैंने उठाई है उसके अनुसार लोग मेरे को सराहेंगे और आने वाले समय के अंदर मेरे को सपोर्ट करेंगे।
शुक्रिया हमारे साथ इस पूरी बातचीत के लिए।
ओके, शुक्रिया।
खबरों की दुनिया में आइए, हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िए। हम मिलेंगे Facebook पर, हम दिखेंगे यूट्यूब पर, हमें फॉलो कीजिए Twitter पर। खबरों के साथ बने रहिए रात दिन।